हाय फ्रेंड्स, मैं प्रतीक पुरोहित एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे funds of government of india, यानी कि भारत सरकार की निधि, गवर्नमेंट अपना पैसा कहां पे रखती है, किस तरह से पैसा गवर्नमेंट को एक्सेस दिया जाता है, यानी कि कैसे सरकार उस पैसे का यूज ले सकती है, क्या परमिशन चाहिए और कितना पैसा खर्च किया जा सकता है, कब खर्च किया जा सकता है, इन सब चीजों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। The Indian government funds are kept in three parts. जो भारत सरकार का टोटल पैसा है वो तीन पार्ट्स में रखा जाता है। फर्स्ट है consolidated fund of india, जिसे कहा जाता है भारत की संचित निधि। सेकंड है contingency fund of india, Bharat की आकस्मिक निधि। और थर्ड है पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया, यानी कि भारत का सार्वजनिक खाता। तो बेसिकली तीन टाइप के Funds हैं जिसमें government of india का पैसा रहता है, consolidated fund of india, contingency fund of india and public accounts of india. इन्हीं तीनों को हमें वन बाय वन समझना है। Starting from consolidated fund of india, जो हिंदी में कहलाता है भारत की संचित निधि। तो देखें, this is the most important of all accounts of the government. Government के जितने भी अकाउंट्स है जो भी हमने देखे तीनों, सबसे इंपॉर्टेंट consolidated fund यानी कि संचित निधि है। पैसा कहां से आता है? तो this fund is filled by direct and indirect taxes and loans taken by the Indian government. Government of India जो टैक्स लगाती है हम लोगों पे, चाहे डायरेक्ट टैक्स हो चाहे इनडायरेक्ट टैक्स, जिसे अब जीएसटी कहा जाता है, दोनों में से कोई भी हो, जो टैक्स लगता है, या भारत सरकार जो लोन लेगी, अब वो लोन कहीं से भी लिया जा सकता है, आम जनता से लिया जा सकता है, फॉरेन से लिया जा सकता है, international institutions, World Bank, IMF वगैरह से लिया जा सकता है, बायलैटरल लोन हो, वो सारा कुछ गवर्नमेंट का इसमें आता है, यानी कि consolidated fund में आता है। Returning of loans slash interest of loans to the government by anyone और any agency that has taken it, यानी कि अगर government of india ने किसी को लोन दे रखा हो, चाहे कोई कंट्री हो, कोई कॉर्पोरेट हो, कुछ भी हो, वो जो लोन चुकाते हैं उसके ऊपर जो ब्याज का पैसा देते हैं या जो प्रिंसिपल अमाउंट देंगे, तो वो भी गवर्नमेंट का इनकम है, वो भी किसके अंदर जाएगा? consolidated fund के अंदर ही जाएगा, यानी कि संचित निधि के अंदर ही जाएगा। The government meets all its expenditure from this fund. सरकार का जो भी खर्चा हो रहा है, जो भी व्यय हो रहा है, वो इसी फंड से सरकार पूरा करती है। यानी कि गवर्नमेंट के जितने भी एक्सपेंडिचर्स हैं, किसी भी तरीके के हों, कहां से मीट होंगे? consolidated fund of india से ही मीट होंगे।
The government needs parliamentary approval to withdraw money from this fund. इस फंड से पैसा अगर सरकार को निकालना है तो गवर्नमेंट को क्या करना होता है, पार्लियामेंट्री अप्रूवल चाहिए होता है, यानी कि संसद की जो है सहमति जरूरी होती है। जो बजट पेश किया जाता है, जो बजट प्रेजेंट किया जाता है, उसके अंदर जो है इसका प्रोविजन होता है, जिसके तहत सरकार क्या कर सके, consolidated fund of india के अंदर से पैसा निकाल सके। बजट के जो स्टेप्स हैं उसके अंदर एप्रोप्रिएशन बिल और फाइनेंस बिल, ये दो टाइप के बिल्स हैं, वो इसी से रिलेटेड है। बिना पार्लियामेंट के अप्रूवल के, बिना संसद की सहमति से एक रुपया भी भारत सरकार इसमें से नहीं निकाल सकती है। The provision of this fund is given in article 266(1 of the Constitution of India. हमारा जो संविधान है उसके अनुच्छेद 267 ब्रैकेट में एक में इसके बारे में लिखा गया है। तो अगर आपसे आर्टिकल पूछ ले, अनुच्छेद पूछ ले तो 266(1। ये तो बात हुई सेंट्रल गवर्नमेंट की। Each state can have its own consolidated fund of the state with similar provisions. अब राज्य सरकारें अगर चाहे, स्टेट गवर्नमेंट्स अगर चाहे तो वो भी इसी तरह से अपना फंड बना सकती है, जिसे कहा जाएगा consolidated fund of the state. उसके ऊपर सारे जो प्रोविजंस हैं वो यही लागू होंगे जो इसके ऊपर लागू है। पैसा आ गया, पैसा निकालने के लिए पार्लियामेंट से अप्रूवल लेना पड़ेगा। अब इसका पैसा कहां से आ रहा है, जितना पैसा आना चाहिए उतना पैसा खाते में आ रहा है या इस अकाउंट में आ रहा है या नहीं आ रहा है, फंड में आ रहा है या नहीं आ रहा है। गवर्नमेंट ने जहां पे परमिशन लिए कि हम यहां पे पैसा खर्च करेंगे पार्लियामेंट से, वहीं पे खर्च कर रही है या अलग जगह पे पैसा खर्च हो रहा है, इस सब का पता लगाना भी जरूरी है। ऐसा नहीं है कि आप गवर्नमेंट पे शक कर रहे हो, बट देश में ऑपोजिशन स्ट्रांग होगा, सरकार के ऊपर चेक्स एंड बैलेंसेस रहेंगे तो डेमोक्रेसी ज्यादा अच्छे से काम करती है, लोकतंत्र ज्यादा सक्सेसफुल रहता है। उसके लिए ये काम कौन करता है? कैग करता है, CAG. The CAG audits these funds and reports to the relevant legislatures on their management. CAG यानी कि कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, एक पोस्ट है, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, संवैधानिक पद है, comptroller and auditor general of India. इनका क्या काम है? ये इसकी ऑडिटिंग करते हैं। ऑडिटिंग का मतलब हो जाता है लेखा परीक्षण करते हैं। एक होता है अकाउंटिंग जिसे कहा जाता है लेखांकन, और एक होता है ऑडिटिंग जिसे कहा जाता है लेखा परीक्षण। बैलेंस शीट्स को चेक करते हैं, कहां से पैसा आ रहा है, कितना पैसा आ रहा है, जितना पैसा यूज करने की परमिशन मिली है उतना ही यूज कर रहे हैं या ज्यादा पैसा यूज कर रहे हैं, जहां पे यूज करने का बोला है वहीं पे यूज कर रहे हैं या मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ Funds किया जा रहा है, डाइवर्जन ऑफ Funds किया जा रहा है, इन सब की चेकिंग को ऑडिटिंग कहा जाता है। और इस अकाउंट की, इस फंड की कौन करता है? कैग करता है, सीएजी।
तो ये था government of india का पहला fund, consolidated fund of india, Bharat की संचित निधि, जिसमें गवर्नमेंट के ऑलमोस्ट सारे पैसे और जितने भी गवर्नमेंट के काम है, जो खर्चे हैं, वो यहीं से निकलते हैं। टैक्स का पैसा हो, लोन का पैसा हो, या फिर वापस गवर्नमेंट को कोई लोन चुका रहा हो, उस पर ब्याज चुका रहा हो, सब इसी में जाएगा। सेकेंड टाइप ऑफ फंड जो है वो है contingency fund of india. Contingency word का इजी लैंग्वेज में मीनिंग होता है इमरजेंसी। क्लियर है यहां तक? इसे हिंदी में कहा जाता है भारत की आकस्मिक निधि। एकदम से अगर कोई स्थिति आ जाए कि भाई आपको पैसे की जरूरत हो तो वो Contingency फंड से लिया जाता है। तो provision for this fund is made in article 267(1) of the Indian Constitution. Bharat के संविधान के अनुच्छेद 267(1 में इसके बारे में लिखा हुआ है। जैसे consolidated fund का 266(1 में लिखा हुआ था, इसका नेक्स्ट आर्टिकल है 267(1। Its corpus is rupees 500 crore, 500 crore रुपए का कॉर्पस है। It is in the nature of an imprest, very important point. Imprest का मतलब क्या होता है? पैसा जो है वो स्पेसिफिक पर्पस के लिए मेंटेन किया जा रहा है। 500 करोड़ का जो कॉर्पस रखा है, एनी टाइम रहेगा 500 करोड़, उसका कोई स्पेसिफिक पर्पस होगा, कोई निश्चित कार्य होगा, उसके लिए इस पैसे को मेंटेन किया जाना जरूरी है। consolidated fund जो हम पढ़ के आए हैं, संचित निधि, उसमें कोई भी कॉर्पस जरूरी नहीं है। यहाँ पे कॉर्पस 500 करोड़ का जरूरी है। The secretary of finance ministry holds this fund on the behalf of president of India. वित्त मंत्रालय के जो सचिव होते हैं, फाइनेंस मिनिस्ट्री के जो सेक्रेटरी होंगे, जो यूजुअली आईएएस ऑफिसर होते हैं, काफी सीनियर, वो इस फंड को होल्ड करते हैं, यानी कि उनके अंडर ये फंड रहता है। और वो किसके बिहाफ पे होल्ड कर रहे हैं? प्रेसिडेंट of india, भारत के राष्ट्रपति के बिहाफ पे उसको होल्ड करते हैं। अगर कभी इस फंड से पैसे निकालने की जरूरत हो गई, क्योंकि मैंने बताया इमरजेंसी फंड है, तो एकदम से इसकी रिक्वायरमेंट हो जाती है। इमरजेंसी ऐसी चीज कोई कहा जाता है जो एकदम से हो जाए, तो फिर फाइनेंस मिनिस्ट्री के जो सेक्रेटरी वो साइन करते हैं, प्रेसिडेंट का सिग्नेचर होता है और अल्टीमेटली पैसा दे दिया जाता है। This fund is used to meet unexpected और अनफोर्सीन एक्सपेंडिचर। ऐसा कोई एकदम से खर्चा आ जाए जो आपने सोच नहीं रखा हो, जिसके लिए प्लान नहीं कर रखा हो, जो आपको अनफोर्सीन यानी कि आगे दिख रहा भी नहीं था कि भाई ऐसा खर्चा भी कोई आ सकता है, ऐसा अगर कोई खर्चा आ जाए, कहीं पे फ्लड्स आ गए, कहीं पे बाढ़ आ गई, एकदम से पैसा देना पड़े, कहीं पे और कोई नेचुरल डिजास्टर आ गया, कोई प्राकृतिक आपदा आ गई, सूखा पड़ गया, ड्रॉट हो गया, फेमिन हो गया, ऐसी कोई भी स्थिति हो गई, कहीं पे बादल फट गया, क्लाउड बस्ट हो गया, और कम टाइम में आपको एकदम से पैसा चाहिए, आप इतना कुछ नहीं कर सकते हो कि इधर उधर से पैसा मांगो, इतना टाइम नहीं है आपके पास कि आप कहीं से लोन लो, आप पार्लियामेंट का अप्रूवल लो, वो पैसा यहां से आता है।
क्लियर है? It is used to meet unexpected, unexpected और unforeseen expenditure. Each state can have its own contingency fund established under article 267(2। ये तो भारत सरकार का है। इसी तरीके से स्टेट गवर्नमेंट्स भी अपनी आकस्मिक निधि को बना सकती है, Contingency फंड को बना सकती है। आर्टिकल उसका 267(2 है, इसका 267(1 था। स्टेट का जो फंड होगा सेम तरीके से यूज में आएगा। स्टेट में अगर कोई ऐसी स्थिति आ जाए, स्टेट में कोई बाढ़ आ गई, सूखा पड़ गया, बादल फट गया, लैंडस्लाइड हो गया, भूस्खलन हो गया, कोई ट्रेजेडी हो गई स्टेट के अंदर, बस की, ट्रेन की, किसी की भी, एकदम से जो पैसा दिया जाता है रिलीफ का, वो सारा कुछ कहां से दिया जाता है? Contingency फंड से दिया जाता है। स्टेट्स अपने अपने फंड से देते हैं, अगर स्टेट गवर्नमेंट देगी तो, और भारत सरकार अगर देगी तो Contingency फंड ऑफ इंडिया से वो पैसा निकाल के दिया जाएगा। होल्ड कौन करता है, ध्यान रखना है, फाइनेंस मिनिस्ट्री का सेक्रेटरी, वित्त मंत्रालय का सचिव, किसके बिहाफ पे? On the behalf of president of India, Bharat के राष्ट्रपति के बिहाफ पे वो इसे होल्ड करता है। और जो थर्ड फंड है government of india का वो है पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया, यानी कि भारत का सार्वजनिक खाता। It is constituted under article 266(2 of the constitution. ध्यान रहे, सबसे पहला पढ़ा था consolidated fund of india जिसका आर्टिकल था 266(1। फिर हमने पढ़ा था Contingency फंड ऑफ इंडिया जिसका था 267(1, और अब हम लोग पढ़ रहे हैं पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया जिसका है 266(2। ऑल अदर पब्लिक मनी, यानी कि जो हमने अभी तक पढ़े हैं दोनों, उसके अलावा जो भी सार्वजनिक पैसा होगा, पब्लिक मनी होगा, जो कि consolidated fund में नहीं है, रिसीव्ड बाय और on behalf of the Indian government are credited to this account. हमने consolidated fund में कौन सा पैसा पढ़ा था? टैक्स हो, चाहे डायरेक्ट चाहे इनडायरेक्ट, लोन हो गवर्नमेंट का, या फिर गवर्नमेंट ने किसी को लोन दे रखा उसका ब्याज वो सामने वाला चुकाए, या फिर वो पूरा प्रिंसिपल अमाउंट चुका दे, ये सारा पैसा जाता है consolidated fund में, भारत सरकार का पैसा है। इसके अलावा कोई भी और government of india का पैसा हो तो वो किस में जाएगा? वो इसमें जाएगा, पब्लिक अकाउंट में जाएगा, ना कंसोलिडेटेड में जाएगा ना Contingency में जाएगा। क्लियर है यहां तक? अब इसमें क्या क्या आएगा तो देखें, bank savings accounts of the various ministries और डिपार्टमेंट्स, जो अलग अलग मिनिस्ट्रीज है, मंत्रालय और उनके विभाग हैं, उनका भी कुछ बैलेंस वो अमाउंट रखते होंगे, खुद का सेविंग अकाउंट रखते हैं, बचत खाता, उसका पैसा पब्लिक अकाउंट में जाता है। National small saving fund, defence fund, जिसको नेशनल स्मॉल सेविंग फंड या फिर डिफेंस फंड का जो पैसा हो गया, ये भी पब्लिक अकाउंट में जाएगा। नेशनल इन्वेस्टमेंट फंड, डिसइन्वेस्टमेंट जो हमने पिछले लेक्चर्स में डिस्कस किया था, विनिवेश का जो सरकार के पास पैसा आता है, गवर्नमेंट कोई सरकारी पीएसयू का जो है कुछ शेयर अगर बेच देती है पब्लिकली, उसका शेयर निकाल के उसको सेल कर देती है 10% 20% जो भी है, तो जो इनकम अर्न होगी वो कंसोलिडेटेड में नहीं जाएगी, Contingency में नहीं जाएगी, पब्लिक अकाउंट्स में आएगी। इसको कहा जाता है नेशनल इन्वेस्टमेंट फंड।
National calamity and contingency fund, disaster management के लिए गवर्नमेंट कुछ पैसा अलग से रखती है। डिजास्टर मैनेजमेंट यानी कि आपदा प्रबंधन, वो पैसा भी इसी के अंदर रहेगा। किसके अंदर? पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया के अंदर। प्रोविडेंट फंड पीएफ का जो पैसा होता है, पोस्टल इंश्योरेंस वगैरह का जो पैसा होता है, और नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स और इस तरीके के जो भी सेविंग स्कीम्स हैं, जो भी बचत की योजना है, जो हम लोग सरकार का ऊपर इन्वेस्ट वगैरह करते हैं, पैसा वगैरह देते हैं, सिमिलर Funds, वो सारे के सारे किस में जाएंगे? पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया के पास ही रहेंगे। consolidated fund में खाली टैक्स का पैसा सरकार का, लोन का पैसा सरकार का, और सरकार को जो ब्याज वगैरह मिलता है, जो उन्होंने लोन दे रखा हो और उसका जो प्रिंसिपल अमाउंट मिलता है वो रहता है। यहां पे बाकी सारा पैसा गवर्नमेंट का किसमें रहता है? Public account of India, Bharat का सार्वजनिक खाता जो है उसमें रहता है। The government does not need permission to take advances from this account. इस खाते से पैसे निकालने के लिए गवर्नमेंट को किसी भी संस्था की, किसी भी इंस्टीट्यूशन की परमिशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, अनुमति नहीं चाहिए। सरकार का पैसा है, सरकार खुद ही अपने विवेक से, अपने डिस्क्रिप्शन से इसे यूज कर सकती है। consolidated fund का जो पैसा है उसको निकालने के लिए पार्लियामेंट का अप्रूवल चाहिए था, संसद की सहमति। Contingency फंड जो है उसके लिए प्रेसिडेंट के अंडर था, वो फाइनेंस सेक्रेटरी साइन करता है, प्रेसिडेंट के साइन करवाता है, उसके बाद यहां पे किसी भी परमिशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। Each state can have its own similar account. Her state जो है वो इसी तरीके से खुद का पब्लिक अकाउंट जो है वो मेंटेन कर सकता है, जिसमें स्टेट की जो भी स्कीम्स वगैरह के पैसे हैं, स्टेट की जितने भी मिनिस्ट्रीज हैं, जो सेविंग स्कीम्स का पैसा है, प्रोविडेंट फंड है स्टेट एम्प्लॉयज का, वो सारा कुछ उसके अंदर होल्ड किया जाएगा। The audit of all expenditure from public account of India is taken up by the CAG, CAG, Bharat का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। CAG Comptroller and Auditor General of India है, जिसे हिंदी में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कहा जाता है। consolidated fund के जैसे ही, संचित निधि के जैसे ही पब्लिक अकाउंट्स की भी ऑडिटिंग कौन करता है? कैग ही करता है। तो ये थे भारत सरकार के तीन अलग-अलग अकाउंट्स या तीन अलग-अलग funds. Contingency fund of India, Bharat की संचित निधि, सॉरी, तो ये थे भारत सरकार के तीन अलग-अलग Funds, तीन अलग-अलग अकाउंट्स। सबसे पहला पढ़ा consolidated fund of india, Bharat की संचित निधि। फिर पढ़ा हमने सेकंड नंबर पे contingency fund of india, Bharat की आकस्मिक निधि। और थर्ड हमने पढ़ा है पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया, भारत का सार्वजनिक खाता। government of india का सारा पैसा इन्हीं तीन अकाउंट्स में जाता है। कहां पे कौन सा पैसा जाएगा, होपफुली इस लेक्चर के बाद आपका वो डाउट क्लियर है। धन्यवाद, thank you सभी का।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.